बच्चों का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Pathshala Online. आज मैं कंप्यूटर बेसिक का दूसरा भाग लेके आया हूँ। मैं मैंने पिछले पिछले भाग में आप लोगों को पहला पार्ट के बारे में डिस्कशन किया था, जहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था कंप्यूटर के क्या क्या पार्ट्स थे, है ना। मैं फिर से रिवीजन कर देता हूँ, जो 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 नए नए आए हैं, जो आज पहली बार देखेंगे। आ, पहला क्या था हम लोगों का मॉनिटर, उसके बाद आपका कीबोर्ड, माउस, सीपीयू, है ना, स्पीकर, प्रिंटर। ये कुछ कुछ पार्ट्स हम हम लोगों के उसके बारे में हम मैंने आप लोगों को डिस्कशन किया था। मॉनिटर क्या होता था, जैसा कि आपने पिक्चर में देखा है अभी, एक टीवी जैसा डिवाइस है जहाँ पे आप जो जो काम करेंगे वहाँ पे जाकर के वो डिस्प्ले होगा, ठीक है। सीपीयू जो हम लोगों का कंप्यूटर, हम जो ब्रेन होता है ना, है ना, वो क्या होता है कि एक कंप्लीट ब्रेन, ठीक है। आप देख पाओगे यहाँ पे पिक्चर आ जाएगा। तो जो ब्रेन है, ब्रेन से क्या करते हैं हम लोग, हम लोग पूरा डिसीजन लेते हैं, है ना, हमको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो इसके लिए हम लोग, हमारे पास जो ब्रेन होते हैं, ठीक है, कंप्यूटर के पास भी एक ब्रेन चाहिए, तो वो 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 काम कौन करते हैं, आपका सीपीयू, ठीक है। उसके बाद जो अगला आता है आपका, वो आता है कीबोर्ड, ठीक है। कीबोर्ड, कीबोर्ड में से क्या होता है, जो टाइपराइटिंग, उसमें हम लोग जो भी चीज़ हम लोग टाइप करते हैं वो जाकर के मॉनिटर में जाके वो फ्लैश होते हैं, ठीक है, ये चीज़। उसके बाद जो हम, उसके बाद जो आता है आपका माउस। माउस एक होता है पॉइंटिंग डिवाइस, कहीं पे हमें क्लिक करना हो, कुछ भी करना हो, वो वो किससे होगा, आपका माउस से होगा, ठीक है। उसके बाद आपका आएगा स्पीकर। स्पीकर में हम लोग जो गाना बजा, कुछ भी हुआ, साउंड हमें सुनाई देगा, वो कहाँ पे देगा, आपका स्पीकर में सुनाई देगा। Last but not the least हमारे पास आ, आएगा हम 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 लोगों का ये प्रिंटर। प्रिंटर से क्या होता है सबको मालूम है, हम लोग पेजेस का प्रिंट आउट निकालते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ कुछ चीज़ों के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, आप वीडियो देख लीजिएगा वहाँ पे। और हाँ, अभी जो मैं आप लोगों को आज जो मैं बताऊंगा वो होगा कंप्यूटर को शटडाउन कैसे कर सकते हैं और कंप्यूटर को रूम में जाने के लिए हमें क्या-क्या रूल फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। तो सभी सभी सब सभी से मैं चाहूँगा वीडियो को एंड तक देखें, स्किप ना करें, ठीक है। और सबको अच्छा लगेगा मैं उम्मीद करता हूँ। तो बिना कुछ देरी के मैं आप सबको लेकर चलता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
तो बच्चों आज का जो टॉपिक था कंप्यूटर बेसिक, उसका पार्ट टू आज हम लोग सीखेंगे। तो इसके लिए हम आज हम लोगों का जो डिस्कशन का टॉपिक होगा वो वो था, जैसे मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया कि कंप्यूटर लैब में घुसने टाइम हमें हमें क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है, ठीक है। Do dos and don'ts in computer lab, ठीक है। तो पहला जो होगा हम लोगों का वो देखो आपका, remove your shoes before entering the computer room before because your shoes contain dust which can harmful for any electronic equipment including computer. इसका मतलब क्या है बच्चों, मान लिया आप कंप्यूटर लैब में, लैब के अंदर घुस रहे हो, ठीक है, आप जूता पहन के, जूता जो आपका शूज़ पहन के रखे हैं उसको पहन के आप अंदर जा रहे हो, तो उससे क्या होगा, जो आपके जो, जो शूज़ के नीचे जो मिट्टी लगा हुआ है ना, वो क्या होगा लैब में फैल जाएगा और जो लैब के अंदर जो फैन होते हैं उसके वो जो डस्ट होगा वो पूरा जो कंप्यूटर उसके अंदर चला जाता है, जो कि आपका कंप्यूटर के, के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता, वो बहुत ही हार्मफुल होते हैं, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर रूम एटिकेट्स, और दूसरा पॉइंट क्या होगा, open the door of the computer room slowly and enter it calm and quietly. मतलब जो कंप्यूटर का जो रूम होता है ना, उसको क्या करना, जो दरवाज़ा होता है उसको हमें बहुत धीरे से खोलना चाहिए और शांतिपूर्ण तरीके से लैब के अंदर हमें जाना चाहिए, नहीं तो एक्सीडेंट होने का खतरा रहता है, ठीक है। हड़बड़ी में जाओगे, गिर जाओगे, कहीं पे लग जाएगा तो बहुत इंजर्ड हो सकते हो आप लोग। उसके बाद never touch the computer parts and attach cables as they can be harmful for both computer and you. बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है ये, तो खाली कंप्यूटर बोल के चीज़ नहीं है, घर में अगर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स हैं जिसके साथ आपका डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी के पास होते हैं, तो वहाँ पे अगर आप जाकर के टच कर दोगे, अगर वो शॉर्ट सर्किट हो गया तो वो एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है, ठीक है, दोनों के लिए, खास करके आपके लिए, है ना। कंप्यूटर ख़राब हो जाए तो चल जाए, लेकिन आपको अगर कोई मतलब कोई एक्सीडेंट होगा तो क्या होगा, है ना। तो इसीलिए ये आप लोगों को अंदर एक चीज़ को गार्ड गार्ड बांध लो कि जब भी आप लैब के अंदर जाओगे, पहले तो चीज़ होता है धक्का, मतलब अंदर अच्छे से जाओगे, उसके बाद किसी भी तरह का कोई भी जो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ चीज़ें, चाहे वो स्विच, फैन का स्विच हो, फैन का स्विच, कंप्यूटर का कोई भी चीज़ आपको बिना उस टीचर का परमिशन से आप लोग उसको टच नहीं करोगे। टीचर जब वो टीचर ही करेंगे, जो अंदर टीचर रहेंगे उनको मालूम होता है, जो पढ़ाते हैं उनको मालूम होता है, तो वही वो काम करेंगे, ठीक है। आप लोग कुछ नहीं करोगे। उसके बाद do not push each other while standing near a computer. बिल्कुल ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप लोग लाइन लगा के जाते हो कहीं पे भी जब जाते हो, क्या करते हैं बहुत सारे बच्चे में मैंने देखा है धक्का मार देते किसी किसी के पीछे जा करके।
ये बहुत ही गलत बात है, है ना। धक्का नहीं मारना है किसी को, क्यों धक्का मगर मारोगे, क्योंकि जो हम जो कंप्यूटर लैब होता है, चाहे, चाहे कोई भी हो, वो सीमेंट का बना हुआ होता है, तो उसमें अगर धक्का मार दोगे तो गिर जाएंगे, आप भी गिर सकते हो और कोई भी गिर, गिर जाएंगे। गिरने, गिरने से अगर सीमेंट, सीमेंट, सीमेंट कंक्रीट जगह में अगर गिरेंगे तो क्या होगा, इंजर्ड हो जाएंगे ना, ठीक है। तो इसलिए धक्का नहीं मारना है। Sit down calm and quietly while seeing and demo on the on the computer. Ask questions whenever you are given chance for it. बिल्कुल आप शांतिपूर्ण तरीके से बैठे अपने सीट पर। यहाँ पे जो पिक्चर में लगा के रखा है मैंने कि किसी को मतलब शांत तरीके से बैठे, टीचर आएंगे आपको डेमो देंगे, आपको जो क्वेश्चंस है आपको पूछना है, जब आपको मौका मिले आपको क्वेश्चंस पूछना है, ठीक है। उसके बाद never carry magnets inside the computer room. Magnets वगैरह ऐसा कोई चीज़ है चुम जिसमें चुंबक होते हो, मैग्नेट्स होते हैं, तो इस टाइप का चीज़ें हमें कंप्यूटर लैब के अंदर लेके नहीं जाना चाहिए, वो कंप्यूटर के लिए हार्मफुल होते हैं। Keyboard of a computer should be handle gently. बिल्कुल ये बच्चों के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है क्या करते हैं, सामने कीबोर्ड मिलते ही उसको धड़ाम धड़ाम करके कीज़ में मारते रहते हैं, है ना। तो वो बिल्कुल भी सही नहीं है, है ना। तो, तो क्या होता है आपका जो, जो उसका जो कीज़ होते हैं, उसको, उसको उसका जो कीज़ होगा वो थोड़ा सा इतना मतलब इतना टाइट नहीं होते हैं, कुछ कुछ कीज़ बहुत पतला होते हैं, अगर जोर जोर से मार दो तो की जो है उखड़ के निकल जाएगा, उसके बाद अगला जो बैठेंगे वो काम नहीं कर पाएंगे। उसके बाद please do not eat anything such as chewing gum, bubble gum, other sticking things inside the computer room. बिल्कुल ये तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो च्युइंग गम होते हैं, आजकल बहुत सारी चीज़ें च्युइंग गम निकले हैं, बबल गम वगैरह, है ना। तो ये सब स्टिकिंग चीज़ आप लोगों को नहीं खाना है। कंप्यूटर रूम बोल के बात नहीं है, क्लासरूम के अंदर ही नहीं खाना है ये सब चीज़ें। लेकिन बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, उसको खा करके जो बैग्स, जो बेंच होगा जहाँ पे बच्चे बैठते हैं उसको लगा देते हैं, ठीक है। कोई बैठेगा, अगर बैठेगा तो उसका पेन खराब हो सकता है ना, है ना। और रही बात दूसरी बात, तो अभी का जो सीन चल रहा है, अभी आप सब लोग घर में बैठे हो, किस कारण से घर में बैठे हो मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, है ना। Corona virus, Covid nineteen, corona virus की वजह से आप सब लोग घर में बैठे हो, तो हमें बाहर का चीज़ें जितना हो सके उतना ही हमें वो अवॉइड करना है, हमें नहीं खाना है। और दूसरी बात, सोशल डिस्टेंसिंग हमें मेंटेन करना है। अभी दोस्त लोगों से इतना घूमो घूमो मत, थोड़ा खेल कूद भी बंद कर दो, घर में बैठ के ही जितना हो ऑनलाइन क्लासेस आप लोगों का चल रहा है उसको अटेंड करो, है ना। तो इस, इस इसमें आप लोगों का भलाई है, क्योंकि पूरी दुनिया में दहशत फैल चुका है इस कोरोना ने, तो हमें बच के रहना है। और जो जो हमें गाइडेंस मिलता है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, उसकी तरफ से बहुत सारे गाइडेंस हमें दिया गया है, क्या क्या इम्यूनिटी बनाने, क्या क्या खाना चाहिए, क्या क्या नहीं, नहीं, नहीं करना चाहिए, उसका हम लोग आप सब आप लोग पालन करना है, ठीक है। मम्मी पापा के बात सुनना है और बिल्कुल बाहर नहीं जाना है, क्योंकि जगह जगह पे लॉकडाउन हो रहे हैं। उसके बाद never keep anything such as books, notebooks, pencil box on the monitor, keyboard और सीपीयू।
तो ये सब चीज़ें नहीं रखना है आपका। जो आपका बुक हो गया, नोटबुक हो गया, pencil box, monitor, keyboard, CPU, monitor, keyboard और सीपीयू के ऊपर ये सब चीज़ें नहीं रखना है। Always shut down your computer properly before leaving the computer room. बिल्कुल ये बहुत ज़रूरी है, कंप्यूटर को हमेशा शट डाउन करके निकले, निकले और डायरेक्ट बंद ना करे तो ये आप मतलब कंप्यूटर के लिए हार्मफुल हो सकता है। तो अब मैं अभी दिखा दूंगा आप लोगों को कंप्यूटर को कैसे हम शट डाउन कर सकते हैं। तो हम लोग देख लो यहाँ पे ये होता है हम लोग का स्टार्ट बटन। तो यहाँ पे हम लोग जब क्लिक करते हैं हमारे पास स्टार्ट मेनू एक अपीयर होते हैं। तो हम लोग यहाँ पे जाएंगे, पावर में जाएंगे, शट डाउन, इसमें जब क्लिक कर देंगे तो आपका कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा। हालांकि मैं अभी क्लिक नहीं करूँगा क्योंकि नहीं तो मेरा रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगा। ठीक है, मैंने इसको सेव नहीं किया, मुझे फिर से करना पड़ेगा। तो जब मैं शट डाउन में क्लिक कर दूंगा तो हमारा, हम लोग का जो कंप्यूटर है वो अपने आप ही शट डाउन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये था आज हम लोगों का टॉपिक। मैं, मैं उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया है। और जितने सारे पेरेंट्स हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, उनकी निगरानी में वीडियो को दिखाया जाए। और जो नीचे एक रेड कलर का बटन लिखा हुआ सब्सक्राइब लिखा हुआ, जिन्होंने अभी तक नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके जो नोटिफिकेशन का बेल होगा साइड में वो उसको प्रेस कर दे, ठीक है, ताकि मैं जितने सारे वीडियो में डालूँ आप तक पहुंच जाए। तो आज के क्लास में यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। सबको बाय बाय।